Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
Delhi के पास ग़ाज़ियाबाद में एक ट्रैफिक कांस्टेबल और एक लड़का सड़क पर गिरे पेड़ को हटाने की कोशिश करने लगे। ये पेड़ दिल्ली और उसके आसपास बसे एनसीआर के शहरों में आई तेज आंधी की वजह से सड़क पर गिर गया था,
जिसकी वजह से सड़क पर लंबा जाम लग गया और वहां से गुजरने वाली गाड़ियों को काफी मुश्किल का सामना करना पड़ा। इस बीच सड़क पर गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। वहीं ग़ाज़ियाबाद के लालकुआं इलाके में तेज आंधी की वजह से एक पेड़ कार पर जा गिरा, जिसके बाद कार में सवार दो लोगों की मौत हो गई। हरियाणा में आने वाले फरीदाबाद में भी तेज आंधी के कारण एक पेड़ सड़क पर गिर गया और वहां खड़ी एक गाड़ी उसकी चपेट में आ गई, जिसके बाद मौके पर मौजूद कुछ लोग सड़क पर गिरे पेड़ को हटाने की कोशिश करने लगे।
बहुत तेज धड़ाम की आवाज़ आई, तो देखा कि पेड़ जो है एकदम से नीचे गिर गया, जो साथ में हमारी बिजली की तारें लेके साथ में नीचे गिर गया।
रविवार शाम अचानक मौसम का मिजाज बदलने के साथ ही तेज हवाएं चलने लगी। इस बीच कई इलाकों में धूल भरी तेज आंधी के साथ बारिश भी हुई।
दिल्ली में एक अस्पताल के बाहर एक लड़का अपनी मां की मौत की खबर सुनने के बाद सीढ़ियों पर बैठकर रोने लगा। पुलिस ने बताया कि रविवार देर शाम आए तूफान में एक पेड़ महिला के ऊपर गिर गया, जिससे वो बुरी तरह घायल हो गई।
और अस्पताल ले जाने पर डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया, जिसकी जानकारी मिलते ही उसके परिजनों में मातम छा गया। परिजनों ने बताया कि महिला अपने बेटे के साथ घर के बाहर बैठी थी। तूफान आते ही वो अपने बेटे को लेकर घर के अंदर जाने लगी, तभी पास में लगा एक पेड़ महिला और उसके बेटे पर आ गिरा।
आंधी आई, पेड़ टूट के मम्मी के सर पे गिरा, सर फट गया, स्पॉट डेथ हो गई।
हादसे की सूचना मिलने के बाद अस्पताल पहुंची पुलिस ने महिला के शव को कब्जे में ले लिया। वहीं तूफान के कारण दिल्ली के कई इलाकों में पेड़ टूटकर सड़कों पर गिर गए, जिससे कई जगहों पर लंबा जाम लग गया, जिसके बाद पुलिस ने क्रेन की मदद से टूटे पेड़ हटाए और जाम खुलवाया।
पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में एक अस्पताल के अंदर कुछ लोग रोने लगे। दावा है कि तेज आंधी और तूफान के बीच इनके परिवार पर बिजली गिर गई,
जिसकी चपेट में आने से उनके परिवार का एक सदस्य बुरी तरह से झुलस गया, जिसे तुरंत अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। जानकारी के मुताबिक मुर्शिदाबाद के जालंगी इलाके में शंकर मंडल नाम का एक आदमी अपने खेत में काम कर रहा था। इस दौरान उस पर आसमान से बिजली गिर गई। वहीं हावड़ा में भी तूफान के समय बिजली गिरने से 4 बच्चे उसकी चपेट में आ गए, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने सभी बच्चों को मृत घोषित कर दिया। दावा है कि पश्चिम बंगाल के अलग अलग इलाकों में बिजली गिरने की वजह से 11 लोगों की मौत हो गई। kolkata में फुटबॉल खेल रहे एक बच्चे पर भी बिजली गिरी और नादिया में 2 लोगों पर बिजली गिरी, जबकि पश्चिमी मिदनापुर में बिजली गिरने से 3 लोगों की मौत हो गई।
दक्षिण पश्चिम मानसून अपने तय समय से 4 दिन पहले 28 मई को केरल में दस्तक देगा। मौसम का अनुमान लगाने वाली निजी एजेंसी स्काईमेट ने दावा किया कि मानसून 20 मई को अंडमान और निकोबार द्वीप पहुंचेगा। इसके बाद 24 मई को मानसून श्रीलंका से होते हुए बंगाल की खाड़ी की तरफ बढ़ेगा। स्काईमेट के मुताबिक मानसून के 28 मई को केरल पहुंचने की उम्मीद है। आमतौर पर केरल में मानसून 1 जून को दस्तक देता है। मौसम विभाग इस साल मानसून के सामान्य रहने का अनुमान जता रहा है।